फ्रेंड्स, अगर आप लोग आपका इंटरनेट का अपलोड एंड डाउनलोड स्पीड को कंप्यूटर में देखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप लोग कैसे इंटरनेट स्पीड को टास्कबार में देख सकते हो। दोस्तों, अपलोड एंड डाउनलोड स्पीड को देखने के लिए हम लोग जो सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल में लाएंगे उसका नाम है netspeed monitor. तो इसको डाउनलोड करने के लिए हम लोग हमारा ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे, then netspeed monitor लिख के यहाँ पे सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद हमारे सामने बहुत सारे वेबसाइट्स देखने को मिलेगा। इनमें से softpedia.com वाले वेबसाइट में हम लोग क्लिक करेंगे। जिन भाई लोग अभी तक सोच रहे हो कि हमें तो डाउनलोड लिंक मिल गया, अब हम लोग इसको इंस्टॉल करके इस्तेमाल कर लेंगे, तो ये उनका गलतफहमी है, क्योंकि इसको डाउनलोड करने के बाद बहुत सारे कॉन्फ़िगरेशंस करना पड़ता है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए। अब आप लोग डाउनलोड now में क्लिक कीजिए। अगर आपका सिस्टम 64 बिट का है तो नीचे वाले लिंक में, अगर 32 का है तो ऊपर वाले लिंक में क्लिक कीजिए। मैं फिलहाल 64 में क्लिक करूंगा क्योंकि मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बिट का है। Then ये कुछ टाइम लेगा, उसके बाद आपको आपका फोल्डर चूज करने को बोलेगा जिस फोल्डर में आपने इस exe file को सेव करना चाहोगे। तो आपको यहाँ से फोल्डर चूज कर लेना है, then save वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। सेव में क्लिक करने के बाद ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा। ये सॉफ्टवेयर बहुत ही कम MB का है। अब मैं आपको इंस्टॉल करना बताऊंगा, लेकिन इंस्टॉल करने से पहले इसका कुछ काम है, कुछ कॉन्फ़िगरेशंस है जो आपका करना पड़ेगा। आप लोग डाउनलोडेड फोल्डर में जाइए या आपका डेस्कटॉप में सेव किए हैं तो डेस्कटॉप में उस वाले फोल्डर में उस वाले exe file के ऊपर राइट क्लिक कीजिए, then properties पे क्लिक कीजिए। प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करने के बाद आपको कॉम्पेटेबिलिटी में जाना है, then ये बॉक्स को चेक कर देना है और ये जो एरो है एरो में क्लिक करके इसको फिर से दोबारा चूज कर लीजिए, then apply कीजिए और यहाँ से ओके कर दीजिए। अब आप लोग exe file पर डबल क्लिक कीजिए, then run पर क्लिक कर दीजिए। जैसे कि हम लोग दूसरा कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं वैसे ही करना है। अब इसके बाद भी कुछ कॉन्फ़िगरेशंस है। अब हम आपको नेक्स्ट करना है, then फिर से नेक्स्ट, then आपको एक्सेप्ट में टिक करना है, then next करना है, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिए क्योंकि ये इंस्टॉल करने के बाद भी आपको कुछ कॉन्फ़िगरेशंस करना पड़ेगा, नहीं तो ये आपका ठीक से काम नहीं करेगा, आपका नेट स्पीड शो नहीं करेगा। और अभी तक वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। आप में से ज़्यादातर लोग वीडियोज़ को देखते हो, आपका प्रॉब्लम का सॉल्व करते हो, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आपका एक सब्सक्राइब से, आपका एक लाइक से हमें वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है, लेकिन आपका एक सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं जाता। तो प्लीज़ आप लोग एक सब्सक्राइब कर दीजिए। और जिन भाई लोग मेरे चैनल को अभी तक सपोर्ट कर रहे हो और अच्छे अच्छे कमेंट करते हो, मुझे मोटिवेट करते हो, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहिए, आपका प्यार दिखाते रहिए।
दोस्तों अब ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है, जो बहुत ही जल्द इंस्टॉल हो गया। अब आप लोग फिनिश पर क्लिक कर दीजिए। फिनिश पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो ये आपका टास्क बार में शो नहीं कर रहा है। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, आपको आपका टास्क बार पर राइट क्लिक करना है, then आपको ऊपर टूल बार्स पे क्लिक करना है, then net speed monitor पे क्लिक करते ही आपका टास्क बार में आ जाएगा अपलोड एंड डाउनलोड। ठीक है, आपको ज़्यादा कॉन्फ़िगर करने के लिए इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद कॉन्फ़िगरेशंस में आना है। यहाँ से आप लोग इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है, आप लोग यहाँ से बिट रेट चूज कर सकते हो, केबी पर सेकंड देखना है या एमबी पर सेकंड देखना है, यहाँ से आप लोग चूज कर सकते हो। चूज करने के बाद नीचे अप्लाई ओके कर देना और आप लोग यहाँ से लेआउट में जा सकते हो, कैसा लेआउट आपको देखना है, डाउनलोड में क्या शो करेगा। पहले जब आप लोग इसको इंस्टॉल करोगे ना तो डाउनलोड के जगह डी लिखा रहेगा और अपलोड के जगह यू लिखा रहेगा। इसको आप लोग नेम चेंज कर देना, यू के जगह अपलोड और डी के जगह डाउनलोड कर देना। दोस्तों और भी एक सेटिंग है जिसको आप लोग सेट नहीं करोगे तो आपका नेट स्पीड शो नहीं करेगा। तो उसको सेट करने के लिए आप लोग आपका अपलोड एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन में राइट क्लिक करके कॉन्फ़िगरेशंस में जाइए। कॉन्फ़िगरेशंस में जाने के बाद आपको नेटवर्क इंटरफेस को चूज़ करना है, यानी कि आप आपका नेट किस माध्यम से यूज़ कर रहे हो, आप आपका इंटरनेट लैन से यूज़ कर रहे हो या वाईफाई से यानी कि वायरलेस लैन से यूज़ कर रहे हो, उसको आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है। आप जिस माध्यम से नेट को यूज करोगे, जिस इंटरफेस से नेट को यूज करोगे, यहाँ से उसको चूज कर लेना है, then apply okay कर देना है, तब आपका नेट स्पीड शो करेगा, नहीं तो कई बार नेट स्पीड नहीं शो करता है। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड thanks for watching.